आज के समय में साइंस ने कितनी भी तरक्की कर ली हो लेकिन मिट्ट्टू के बाद क्या होता है क्या पुनर जनम होता है इन सब बातों में साइंस भी फेल है पर प्राशिनकाल से ही दुनिया के अलग-अलग धर्म के लोग जैसे की हिंदू धर्म भी पुनर जनम को मानते आ र जी चुका होता है यानि एक जिन्देगी जीने के बाद उसका मिट्ट्टू होता है और वो दूसरा जनम लेता है और पिछले जनम का हमारे आज के जीवन पर काफी असर परता है इसको समझने के लिए चलिए खुद से कुछ सवाल पूशते हैं क्या आपको पहली बार किसी ज अपना महसूस करते हैं या फिर कोई क्यों बिना रिष्टे के भी हमारी फिकर कर रहा है क्यों कोई हमारी तरफ या हम उसकी तरफ खिंसे चले जा रहे हैं तो अगर किसी इंसान से कोई जुराब महसूस होता है या फिर किसी इंसान से हमेसा जगरा होता रहता है और उसके सा बहुती सामय नहीं है। लेकिन अगर आपको फूल की पंखड़ी ओधने से या फिर गारी चलाने से दर लगता है। इसे इनसान के भीटर चिपा हुआ दर या फिर किसी अजनवी से जुराब का एहसास कई बार एक बोज की तरह उसके साथ बना रहता है और उसका ये जनम प्रभावित करता है। पास्ट लाइफ रिग्रेशन या फिर पी एलर ठेरापी कहा जाता है। लोगों का दावा है कि इससे बटामान की समझ से खतम हो जाती है। पास्ट लाइफ रिग्रेशन ठेरापी के जड़िए ना केबल मनसक और भवनात्मक बलकि सारीरिक दिकतों को भी दूर किया जा सकता है। ये पच्छिमी डेशों में काफी प्रसलिट है लेकिन अब भारत में भी इसका इस्तेमाल बढ़ रहा है। पास्ट लाइफ रिग्रेशन ठेरापी करने बालों में से अमेरिकी फिजियो ठेरापिस्ट और हिपनो ठेरापिस्ट डॉक्टर ब्रेन बीस का नाम काफी मस है। पास्ट लाइफ रिग्रेशन ठेरापी दो थियोरी पर अधरित है री इनकार्निशन और लो अफ कर्मा। री इनकार्निशन का मतलब होता है पुर्णर जनम। कहा जाता है कि इंसान जब तक अपनी आत्मा का पुर्ण विकास नहीं कर लेता तब तक वो जनम लेता रह उसके साथ अच्छा करके उस रिनको चुकाना होगा और पिछले जनम की घटनाए हमारे आज के जीबन पर काफी असर डिखाता है कुछ लोगों को वो घटनाए याद रहता है और कुछ को नहीं जिन्हें याद नहीं रहता वो भी अपना पिछला जनम डेख सकता है इसके इसके लिए ही पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरापी के दोरान उस व्यक्टि को सन्मूहित क्या जाता है जिससे पिसले जनम या बीटे समय में जाया जा सकता है इसके जड़िए हम अपने अवचेटन मन को एक्टिव कर पुरानी बातों को फिर से याद कर सकते हैं अवचेटन मन में साड़ी यादे मोजूद रहती है अवचेटन मन की एक खुबी ये है कि इसमें वक्त का कुछ भी असर नहीं होता उसके लिए पसास साल या फिर पास सो साल पहले हुई घतना अब भी मोजूद होती है पास लाइफ रिग्रेशन थेरापी के दोरान प्रस्नों की एक स्रिंखला को लगातर पूछा जाता है और उस व्यक्ति का अवचेटन मन अपने पिसले जनम की बात बताता जाता है तब व्यक्ति विश्वास नहीं करेगा कि वो उसका पिसला जनम है और ये उसका दूसरा सरीर है उसको लगेगा कि वो उसी समय में ही जिन्दा है तो ऐसे में थेरापी करने वाले डक्टर्स उस व्यक्ति के अवचेटन मन को विश्वास दिलाता है कि अब वो चीजे खतम हो गई है और ये एक अलग सरीर है और अलग जीवन है तो जो पुरानी भावनाएं आपने इस तोर की हुई है उन्हें भूल जाना चाहिए और जब थेरापी के बाद वो व्यक्ति जागता है तब से उसे पिछले जनम की बाते इस जनम में और प्रेशान नहीं करता अगर किसी को कोई खास दर्ड या फोबिया है तो ऐसे में थेरापी के जड़िये थेरापिस्ट आपको वक्त में पीछे लेकर जाता है ये जानने के लिए कि फोबिया आप में कहां से शुरू हुआ था जिसके बाद एक हिपनो थेरापिस्ट उस पर काम करना शुरू करता है और इस तरह से फोबिया से जुज रहे सक्स की मदद करता है उसके अलाबा अगर आपके सरीर में कहीं किसी तरह का दर्ड है इलाज कराया तो कोई कारण नहीं मिला तो ऐसे में पास लाइफ रिग्रेशन करया जा सकता है हो सकता है कि पिसले जनम में आपको किसी ने उस जगह पर चोट पहुँचाई थी और वो दर्ड आपने अभी भी वहां इस तोर करके रखा हुआ है एक बार एक महिला को कमर में बिना कारण का दर्ड था उसे थेरापी में पटा चला कि कमर में चोट लगने के कारण उसकी पिसले जनम में मोट हो गई थी जिसके कारण उसे आज भी उसी जगह पर दर्ड होता है लेकिन थेरापी के बाद वो दर्ड खटम हो गया उसके बाद एक महिला को पानी से काफी डर लगता था जब वो उसके पीछे की बज़े को जानना चाही तो पता चला की वो पिछले जनम में एक सेनिक थी जिसे पानी में दुबा कर मड़ा गया था इसके अलावा एक सक्स जिसके हाथ पर कई निसान थे और उसमें दर्ड होता था तो पता चला की पिछले जनम में उसके हाथ पर चाकुचे बार किया गया था उसके बाद इस थरापी से ये भी पता चल जाता है कि हमारा किसी के साथ कौन सा कर्मा जुड़ा हुआ है कोई क्यूं अचानक हमें परिशान कर रहा है कोई क्यूं बिना किसी रिष्टे के भी हमारी फिकर कर रहा है क्यूं कोई हमारी तरफ या हम उसकी तरफ खिशे जा रहे हैं इंसान को इस तरह के उल्जनों से बाहर निकलने के लिए भी पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरापी कारगर सावित हो सकती है हाला कि कई लोग इस पर विश्वास नहीं करते या फिर इसे अंधविश्वास मानते हैं वही कुछ लोगों का कहना है कि यदि ये अंधविश्वास है तो ध्यान और प्रणयाम को भी अंधविश्वास माना जाना चाहिए आपको क्या लगता है? कॉमेंट में जरूर बताए मुझे तो लगता है कि हमारी दुनिया में बहुत एसी अंदेखा सच चिपा हुआ है जिनका जवाब बग्यानिकों के पास भी नहीं है तो इस तरह के और भी अंदेखा सच बाले वीडियोस देखे रहने के लिए हमारे इस चनल को सब्सक्राइब करके रखे तो जल्दी से मिलते हैं एक नए अंदेखा सच बाली वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार